नमस्कार, आप देख रहे हैं JK24x7 का सोशल मीडिया पेज। मैं हूं आपके साथ राजेश कुमार। चीन दुनिया भर के लिए सिरदर्द बन चुका है। भारत के साथ एलएसी पर तनाव चल रहा है। 2020, 21, 22 निकल गया और तीन सालों से एलएसी पर दोनों देशों की तरफ से सेना तैनात है। कह सकते हैं कि मिरर फेस डिप्लॉयमेंट इस वक्त किया गया है। लेकिन क्या चीन सिर्फ भारत के लिए ही परेशानी है या कोई और देश भी हैं जिनके साथ चीन का विवाद चल रहा है? दरअसल चीन के जो राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग, वो इस वक्त चीन के अंदर बहुत ज्यादा ज्यादा मजबूत हैं और वो चाहते हैं कि इस मजबूती के कारण वो पड़ोसी देशों को दबा सकें। और इतिहास में चीन के जितने भी नेता रहे वो सबसे मजबूत राष्ट्रपति के तौर पर गिने जाएं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि चीन के किस किस देश के साथ क्या कुछ विवाद चल रहा है और चीन क्या दावा इन देशों की जमीन पर ठोकता है। ग्राफिक्स के जरिए पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा और फिर आ, पहले आ, दूसरे वाले ग्राफिक्स सर प्ले कर दीजिएगा, वो दूसरे पहले दिखाते हैं, उसके बाद फिर हम इन पे आएंगे। ये आपके लिए ज्यादा जरूरी है। ये चीन से परेशान पड़ोसी, भारत के साथ अकेला विवाद नहीं है चीन का, चीन का विवाद और तमाम देशों के साथ है। रूस वर्सेस चीन में रूसी जमीन और पानी पर चीन ने दावा ठोका हुआ है। एक झड़प जिस प्रकार की आ, हमारी गलवान में चीन के साथ हुई थी, वैसा एक युद्ध कहते हैं कि है, ऐसा हो चुका है चीन और रूस के बीच में युद्ध। हालांकि वो उन्नीस सौ पचास के आसपास वो जंग हुई थी, लेकिन अभी चीन एक तरफ जहां दोस्ती की बात कर रहा है, वहीं रूस की जमीन और पानी पर उसने दावा ठोक रखा है। इंडोनेशिया की अगर बात करें तो इंडोनेशिया के, के नतुना द्वीप को लेकर विवाद चल रहा है और चीन बोल रहा है कि ये जो नतुना द्वीप है वो चीन का हिस्सा है। बात अगर फिलि, फिलीपींस की करें तो फिलीपींस का स्पार्टली और स्कारब्रो द्वीप जो है उसके ऊपर भी चीन ने दावा ठोका हुआ है। चीन का कहना है कि ये जो द्वीप है दोनों स्पार्टली और स्कारब्रो, ये हमारा है। यही कारण है कि चीन की दादागिरी से फिलीपींस काफी ज्यादा परेशान है और फिलीपींस और भारत के बीच के जो संबंध हैं इस कारण और मजबूत हो रहे हैं और आने वाले वक्त में हम देखेंगे कि ये और मजबूत हो सकते हैं। दोनों के बीच में हथियार आर्म्स को लेकर एक बड़ी डील और हो सकती है। इसी के साथ अगर जापान की बात करें तो जापान का सेनकाकू आय रायकूक द्वीप पर चीन दावा ठोकता है। चीन कहता है कि ये दोनों जो द्वीप हैं वो मेरे हैं, जापान ने जबरदस्ती कब्जा करके रखा है। और दोनों देशों का अगर इतिहास आप देखेंगे ना तो बहुत जंग तनाव भरा इतिहास रहा है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान जापान ने चीन के अंदर घुसकर ऐसा नरसंहार किया था कि चीन की नस्लें उसे आज भी याद करती हैं और डरती हैं। ताइवान वर्सेस चीन, ताइवान का तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि ताइवान को अपना हिस्सा चीन मानता है और नैन्सी पेलोसी की यात्रा के बाद से लगातार उसने एक बड़ा सैन्य अभ्यास वहां पे किया और फिर उस अभ्यास के बाद अभी एक और बड़ा अभ्यास जो है ताइवान के चारों तरफ कर रहा है। आ, ऐसा अंदेशा एक्सपर्ट लगा रहे हैं कि 2027 से पहले जब शी जिनपिंग चौथी बार राष्ट्रपति बनना, बनने वाले होंगे या बनना चाह रहे होंगे, उस वक्त ताइवान के ऊपर हमला चीन कर सकता है। एक और देश के साथ विवाद, यानी कि वो देश हमारा भारत और चीन, एलएसी पर दोनों के बीच 2020 से कई बार कह सकते हैं कि आमने सामने दोनों देशों की सेनाएं हुई हैं, लेकिन जिस प्रकार से गलवान में हुआ और तवांग में हुआ वो तस्वीरें चिंताजनक हैं। और ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर चीन की तरफ से मजबूत किया गया है एलएसी के उस पार, और जिस प्रकार की तैयारियां भारत कर रहा है अपनी तरफ, ये दोनों देशों को आने वाले वक्त में एक बड़े टकराव की तरफ भी ले जा सकते हैं। क्योंकि अगर इन तमाम देशों में अगर आप देखें, इंडोनेशिया, फिलीपींस, ताइवान, जापान, रूस को छोड़कर, तो एक एशिया के अंदर भारत ऐसा देश है जो चीन को टक्कर दे सकता है, चीन को जवाब दे सकता है और चीन को जंग के अंदर मात भी दे सकता है। हालांकि जापान, जिसकी बात मैं कर रहा था, जापान भी, जापान और जापान की सेना काफी ज्यादा मजबूत थी। इतिहास में ऐसा हो चुका है कि जापान ने चीन को जंग में हराया है, लेकिन अब जब से जापान के अंदर सेल्फ डिफेंस फोर्सेस बनी हैं तब से थोड़ी सी चीजें बदली हैं जापान के लिए। यही कारण है कि अब उसने अपने बजट में बढ़ोतरी की है और वो अपनी फोर्सेस को बदल रहा है। वो एग्रेसिव फोर्सेस चाहता है, वो उस दौर में अपनी सेना को लौटाना चाहता है जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर का दौर था। अब इस पे बात क्यों हो रही है? दरअसल इस वक्त भारत की वायुसेना जापान के अंदर है, जहां पर दोनों देशों की वायुसेना युद्धाभ्यास कर रही है, लेकिन साथ ही साथ अमेरिका और जापान की नौसेना इस वक्त एक बड़ा सैन्य अभ्यास चीन के आसपास कर रही है। तो यह कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता कि एक तरफ भारत की वायुसेना जापान के अंदर हो, जापान अमेरिका की नौसेना जापान में हो और युद्धाभ्यास हो रहा है, क्योंकि ये तीनों ही देश क्वाड का सदस्य हैं। ऑस्ट्रेलिया बेशक इस अभ्यास का हिस्सा नहीं है, लेकिन तीनों ही देश क्वाड का सदस्य हैं और काफी अहम ये देश हैं। लेकिन अमेरिका आखिरकार इतना परेशान चीन को लेकर क्यों है और चीन अमेरिका को लेकर इतना परेशान क्यों है? क्योंकि अमेरिका भी देख रहा है कि जो उसकी बादशाहत है उसको सीधे तौर पे चुनौती जो है वो आने वाले वक्त में चीन से मिलेगी। रूस को अमेरिका ने अपनी कह सकते हैं कि रणनीति के तहत बिखेर दिया, कमजोर कर दिया, लेकिन चीन अभी भी लगातार बढ़ रहा है और यही कारण है कि अमेरिका चीन के हर मुद्दे पर उसे घेर रहा है, उससे सवाल पूछ रहा है। वो ग्राफिक्स के जरिए दिखाता हूं कि अमेरिका वर्सेस चीन कौन से वो मुद्दे हैं जिनको अमेरिका उठाता है तो चीन तिलमिला जाता है। देखिए आप, ताइवान का मुद्दा है, आपको बहुत अच्छे से पता है कि ताइवान की रक्षा के लिए अमेरिका बिल्कुल तैयार रहता है। नैन्सी पेलोसी जब ताइवान पहुंची थी, चीन ने बड़ी धमकियां दी थी, आग से मत खेलो, नहीं पहुंच पाएंगी, लेकिन अमेरिका फिर भी ताइवान पहुंचा और अमेरिका लगातार सैन्य हथियार और सपोर्ट और पैसा ताइवान को दे रहा है चीन के खिलाफ और उसे मजबूत भी कर रहा है। तिब्बत का मसला जो है वक्त वक्त पर अमेरिका उठाता रहता है और शी जिनपिंग इस बात को नहीं पचा पाते हैं। जिनपिंग को लगता है कि तिब्बत मेरा है, लेकिन चीन जिनपिंग ये नहीं बताते कि जबरदस्ती तिब्बत पे कब्जा किया हुआ है। हांगकांग का भी मुद्दा सेम है, हांगकांग पर भी जबरदस्ती चीन ने कब्जा किया है और अमेरिका इस हांगकांग की आवाज को भी बुलंद करता रहता है। उइगर मुसलमानों को लेकर बेशक ओआईसी के देश चुप हों, बेशक तुर्की, सऊदी अरब, पाकिस्तान चुप हो, लेकिन अमेरिका यूएन इस मुद्दे को उठाता रहता है। लेकिन इन सब मुद्दों के बीच यह मुद्दा बहुत अहम है। दक्षिण चीन सागर का मुद्दा जो है बहुत अहम है, क्योंकि चीन का दावा है कि जो दक्षिण चीन सागर है, जो समुंदर है दक्षिण चीन का, उस पर उसका ही कब्जा है, किसी और का कब्जा नहीं है। लेकिन जितने अमेरिका के अलाइज हैं, अलायंस हैं जो दक्षिण चीन सागर के आसपास हैं, वो वियतनाम हो, फिलीपींस हो, तमाम वो देश, वो कहीं ना कहीं अमेरिका के सहयोगी हैं। और ताइवान की भी बात अगर उसमें रखें तो अगर दक्षिण चीन सागर पर चीन का कब्जा हो जाता है तो अमेरिका के लिए अपने बेसिस और अपने सहयोगियों की रक्षा करना बहुत मुश्किल होगा। यही कारण है कि दक्षिण चीन सागर को लेकर दोनों देशों के बीच अक्सर टकराव बना रहता है। तो भारत के साथ तो चीन की दुश्मनी कहें या कहें कि टकराव चल रहा है, लेकिन और बहुत सारे देश हैं जिनके साथ चीन उलझा हुआ है। चीन बेशक बोलता है कि मैंने 12 देशों के साथ बॉर्डर की सेटलमेंट कर ली, लेकिन वो सिर्फ वो देश हैं जो चीन की ताकत के आगे झुके हैं। जो भारत जैसे देश हैं वो खड़े हैं और वो चीन की मनमर्जी नहीं चलने दे रहे हैं। यही कारण है कि शी जिनपिंग इस वक्त टेंशन में चल रहे हैं, क्योंकि एक तरफ भारत है तो दूसरी तरफ जापान, तीसरी तरफ अमेरिका, और तीनों जब एक साथ हो जा रहे हैं तो एक बड़ी पावर बन रहे हैं। और चीन ये समझ रहा है कि अगर इनमें से किसी एक के साथ भी अगर मैं टकराया तो अंजाम मेरा बुरा हो सकता है। तो ये शी जिनपिंग और चीन को लेकर एक छोटी सी जानकारी थी कि चीन बेशक बोलता हो कि उसके पड़ोसी देशों के साथ अच्छे संबंध हैं, लेकिन हकीकत यही है कि चीन तमाम देशों में अपने विस्तारवाद को जारी रखा हुआ है और उन देशों से उसे चुनौतियां भी मिल रही हैं। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब हमारे चैनल को जरूर करिएगा। फेसबुक पे मुझे देख रहे हैं तो फॉलो हमारे चैनल को जरूर करिएगा। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।